अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. एक नई रेसिपी के साथ मैं आप सबको welcome कहती हूँ। आज की रेसिपी है Gajar ka Halwa और बाज़ार से कई गुना अच्छा और परफेक्ट हलवा आप घर पर रेडी कर सकते हैं। बहुत ही आसान रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, कोई भी टाइम टेकिंग रेसिपी नहीं है और ये रेसिपी अगर आप इसे फॉलो करेंगे तो आपका हलवा भी बहुत ज़्यादा परफेक्ट बनेगा और इसका कलर भी सेम एज़ it is वैसा ही रहेगा जिस तरह हम बाज़ार से हलवा लेकर आते हैं और बहुत ही डिलीशियस बनेगा। बहुत ही कम Ingredients हम इसमें यूज़ करेंगे। तो रेसिपी को आपने पूरा फॉलो करना है और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना है ताकि आने वाली वीडियोस के सारे नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। सबसे पहले गाजर ले लेंगे। गाजर को मैंने ग्रेट कर लिया था और ग्रेटर की मदद से आप ग्रेट कर सकते हैं या फिर मशीन में भी कर सकते हैं और आपने थोड़ा सा मोटा ग्रेट करना है। और इसके अलावा दूध ले लिया है 1 kg, khoya इसमें ऐड करेंगे 1 Cup. इसके अलावा इसमें शुगर ऐड करेंगे 1 Cup, ज़्यादा शुगर ऐड नहीं करेंगे। इसके अलावा घी ले लेंगे या फिर देसी घी ले सकते हैं आप, वो लिया है मैंने 3 tbls Nuts ऐड करेंगे और इसमें डालेंगे हम सब्ज़ इलायची 1 tbls और थोड़ी सी ओपन की हुई है मैंने, थोड़ी सी इसका पाउडर यूज़ करेंगे। इसको पकाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले गाजरों में ऐड कर देंगे दूध और हमने पानी बिल्कुल ऐड नहीं करना, इसको दूध के साथ ही पकाना है। और जब भी आपने इसमें दूध ऐड करना है तो आपने बॉयल्ड दूध ही यूज़ करना है, ये ना हो कि दूध बाद में ख़राब निकले और आपकी सारी मेहनत ज़ाया चली जाए। तो सबसे पहले दूध को बॉईल कर लीजिए और उसे ऐड कर दीजिए। 2 किलो गाजर है और 1 किलो दूध है और इसको अच्छी तरह से पकाना है यहाँ तक कि दूध जो है वो काफ़ी ड्राई हो जाए। उसके बाद हम नेक्स्ट प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। ये देखिए काफ़ी देर इसे मैंने पकाया है, तकरीबन 20 से 25 मिनट, और ये ड्राई हो चुका है काफ़ी हद तक और इसको बस हमने अब कुक करना है। और इसी तरह हम चम्मच चलाते जाएंगे और इसको ड्राई कर लेंगे। अगर आप दूध स्टार्ट में ही ऐड कर देते हैं तो इसका कलर जो है वो बिल्कुल ख़राब नहीं होता। अगर आप पानी के साथ इसको पकाते हैं तो हलवे का कलर बिल्कुल चेंज हो जाता है, हलवे का कलर काला पड़ जाता है। तो आपने दूध के साथ ही इसको पकाना है। गाजर जो है वो ग्रेटेड है तो काफ़ी जल्दी कुक हो जाती है, ज़्यादा मसला नहीं करती। अब इसमें ऐड कर देनी है चीनी। चीनी भी आपने नॉर्मल ही ऐड करनी है क्योंकि गाजरें मीठी होती हैं और अगर ज़्यादा मीठा हो जाए तो वो भी अच्छा नहीं लगता। साथ ही हमने ऐड कर देनी है इलायची। अच्छी तरह से मिक्स कर देना है और इसकी कुकिंग अब साथ ही स्टार्ट कर देनी है। अब इसको कवर नहीं करेंगे, बस साथ ही हम इसको कुक करते जाएंगे।
ये देखिए काफ़ी हद तक ये ड्राई हो चुका है। हलवे की भुनाई अच्छी तरह से करेंगे। जितना हम अच्छा हलवा भूनेंगे उतना अच्छा जो है फ्लेवर आता है, उतना अच्छा डिलीशियस हलवा बनता है। इसमें अब ऐड कर देंगे घी। आप इस घी की जगह देसी घी भी ऐड कर सकते हैं। मैंने सिंपल वाला घी यूज़ किया है और इसको कुक करेंगे तकरीबन 10 मिनट के लिए। अगर आप इस तरह से हलवा बनाते हैं तो यकीन मानिए आपका हलवा बहुत ज़्यादा परफेक्ट बनेगा और सबको यही लगेगा कि शायद आपने किसी रेस्टोरेंट से ये हलवा मंगवाया है। और जब ये पानी इसका ड्राई हो जाएगा तो इसमें लास्ट में हमने ऐड कर देना है khoya. और मैंने हाफ़ khoya अभी ऐड किया है और हाफ़ ऊपर से हम डेकोरेशन में यूज़ करेंगे। तो आपने हाफ़ khoya को ऐड करना है और अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। दो से तीन मिनट ही हम मिक्स करेंगे क्योंकि khoya डालने के बाद हमें ज़्यादा पकाना नहीं होता। खोए को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे गाजरों में और अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद आपने इसमें थोड़े से जो है Nuts डाल देने हैं और Nuts और khoya को अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। सेम इसी तरह का आपका हलवा बनेगा जैसे आप रेस्टोरेंट्स या फिर शादियों में खाते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त और लाजवाब ये हलवा बनता है, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और जैसे ही ये थोड़ा सा ड्राई होगा तो बस इसको हम सर्व कर देंगे। इसका कुकिंग टाइम थोड़ा सा ज़्यादा होता है और जितना आप इसको कुक करते हैं इसका फ्लेवर और ज़्यादा बढ़ जाता है और ये बहुत ज़्यादा फ्लेवरफुल बन जाता है। बस ये हलवा हमारा रेडी हो चुका है। ये देखिए हलवे का कितना अच्छा कलर आया है। बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट हलवा आप घर पर रेडी कर सकते हैं और सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और ऊपर से अब आपने ऐड कर देना है khoya. Khoya जो है इसके फ्लेवर को बहुत ज़्यादा इन्हेंस कर देता है और जितना भी आप khoya ऐड करना चाहते हैं कर सकते हैं। ऊपर से आप कोई भी Nuts ऐड कर सकते हैं। Nuts में आप आलमंड्स या फिर पिस्ता वगैरह यूज़ कर सकते हैं, काजू भी यूज़ कर सकते हैं। आपको जितने भी Nuts पसंद हैं आप सबकी कटिंग करके ऊपर से सर्व कर सकते हैं। बहुत ही टेम्पटिंग और बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस ये हलवा रेडी हो जाएगा। अगर आप नए देखने वाले हैं तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली वीडियोस के सारे नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि जब आपने रेसिपी को बनाया तो आपकी रेसिपी कैसी बनी। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।